बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। School based assessment 2023-24। आज हम grade 7 का कंप्यूटर साइंस की First Term का पेपर करेंगे। इसके मैंने दो पेपर जनरेट किए हुए हैं, उन वीडियोस का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये एक और मैंने पेपर जनरेट किया हुआ है, ये डिफरेंट था तो मैंने सोचा इसकी भी वीडियो बना देता हूँ। इसका क्वेश्चन नंबर 1 जो है ऑब्जेक्टिव का, augmented reality is the merger of real world environment and कि ऑगमेंटेड रियलिटी हकीकी दुनिया के माहौल और डैश को मिलाप है। इसका आंसर आएगा ए वाला, computer generated content. Question number 2 जो है इसका आंसर आएगा बी वाला 12। मैं डायरेक्ट इसके आंसर करवा देता हूँ। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3, इसका आंसर आएगा बी वाला माउस। क्वेश्चन नंबर 4 जो है इसका आंसर आएगा टाइप सी। क्वेश्चन नंबर 5 जो है इसका आंसर आएगा control plus S. Question number 6 जो है इसका आंसर आएगा M S notepad. Question number 7 जो है इसका आंसर आएगा A B C at gmail dot com यानी कि डी वाला। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 8, इसका आंसर आएगा बी वाला 5। इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 7, इसका आंसर आएगा ए वाला आई एफ स्टेटमेंट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10, इसका आंसर आएगा डी वाला पैटर्न। ये थे इसके एम सी क्यू। अब हम आगे इसका सब्जेक्टिव पार्ट स्टार्ट करते हैं, जिसका क्वेश्चन नंबर 11 है write down the steps of copying in M S Word. कि एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट्स को कॉपी करने के मराहल लिखें। इसका आंसर आएगा ये वाला। ये तीन इसके मेथड हैं। मैं इसकी रीडिंग इसलिए नहीं कर रहा कि वीडियो ना लेंथी हो जाए। अब इससे नेक्स्ट है इसका सेकंड वाला part, write down the steps to add a new slide in M S point. कि एम एस पॉइंट में नई स्लाइड शामिल करने के मराहल लिखें। ये तीन मराहल लिखे हुए हैं, ये है इसका आंसर। अगर पहले आप मैं स्टडी करवा रहा होता यानी कि पढ़ा रहा होता तो मैंने ये मेथड जो है वो परफॉर्म करके भी दिखाता आपको। अब इतना टाइम नहीं है इसलिए डायरेक्ट इनके नोट से आंसर है वो दिखा रहा हूँ। अगर आपने ये आंसर जो से बुक से पहले किए हुए हैं या क्लास सर ने या टीचर ने लिखवाए हुए हैं तो आप वो वाले करें, क्योंकि आपने वो याद किए होंगे इसलिए आपको जल्दी अब रिवाइज हो जाएंगे। ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट है इसका सी वाला part, differentiate between save and save as command. इसका आंसर आएगा ये वाला, ये सेव और ये सेव एज कमांड, इनका डिफरेंस है। ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 12, इसका ए वाला पार्ट है what is D M A R C. इसका आंसर आएगा ये वाला, domain based message authentication reporting are and conformance. ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट है इसका बी वाला part, write any 4 uses of email. के ईमेल के कोई से 4 इस्तेमालात लिखें। ये है इसका आंसर। 7 लिखे हुए हैं, उसने 4 का पूछा हुआ है, 4 कर सकते हैं आप। अब इससे नेक्स्ट है इसका सी वाला part, explain the process of authentication. के ऑथेंटिकेशन के अमल को बयान करें। इसका आंसर आएगा ये वाला, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका ये आंसर है। अब इससे नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 13, इसका ये वाला पार्ट है write the name of 3 protocol used to send and receive email. के ईमेल भेजने और वसूल करने के इस्तेमाल होने वाले 3 प्रोटोकॉल के नाम लिखें। इसका आंसर आएगा ये वाला I M A P, P O P, S M T P. ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट इसका बी वाला part, define S M T P and P O P, also write its full form.
इसका आंसर आएगा ये वाला। ये फुल फॉर्म लिखी हुई है और साथ ही इनकी डेफिनेशन भी लिखी हुई हैं। ये है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट इसका सी वाला पार्ट डिफाइन the following, जो नीचे लिखी हुई है इनकी डेफिनेशन लिखनी है, रिसाइपेंट, अटैचमेंट और पासवर्ड। अब इनकी डेफिनेशन करते हैं। ये तीनों ड्रोन की डेफिनेशन लिखी हुई है और यहाँ पर हमने ये पेपर ड्रोन से कंप्लीट कर लिया हुआ है। अल्लाह हाफिज़।